साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, गति के प्रकार से हर एग्जाम्स में सवाल पूछा जाता है, चाहे बात करें एनटीपीसी का या बिहार शिक्षक भर्ती या साथ ही किसी भी एसएससी, बीएसएससी एग्जाम्स का, तो उसमें आपको गति से प्रकार का सवाल मिल ही जाएगा। तो साथियों नमस्कार, मैं विकास वास्ले आप सबको स्वागत करते हैं 15 मिनट शो के सेशन में। साथ ही ये बहुत ही शानदार सेशन है जिसमें आपको आज की क्लास में मैं आपको टॉपिक कवर कराऊंगा गति का सभी महत्वपूर्ण प्रकार जो अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चलिए साथ ही बिना देर के सेशन को हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं साथ ही गति के प्रकार के बारे में, जिसे हम types of motion कहते हैं, तो गति के प्रकार दो प्रकार से बांटा गया है। पहला जो डायमेंशंस के आधार पर बांटा गया है और साथ ही दूसरे अगर बात करता हूं तो पथ के आधार पर उसे बांटा गया है। अगर मैं बात करूं साथ ही on the basis of dimensions, तो जो बीमा के आधार पर बांटा गया है इसे साथ ही तीन भागों में बांटा गया है। कितना? तीन भागों में बांटा गया है। सबसे पहले वन डायमेंशनल motion, जिसे हम एक विमीय गति कहते हैं। क्या बोलेंगे साथी? एक विमीय गति कहते हैं। ठीक है, इसमें कोई एक डायमेंशन चेंज होगा, या तो लंबाई चेंज होगा, या तो चौड़ाई चेंज होगा, या फिर साथ ही ऊंचाई चेंज होगा, कोई एक डायमेंशन चेंज होगा। ठीक उसी तरीका से साथ ही एक है टू डायमेंशनल motion, जिसे द्विविमीय गति कहते हैं। द्विविमीय गति जो है इसमें साथ ही कोई दो डायमेंशन चेंज होगा, या तो उसमें लंबाई चौड़ाई चेंज हो जाए, या चौड़ाई ऊंचाई चेंज हो जाए, या फिर ऊंचाई लंबाई चेंज हो जाए। अगर किसी गति में दो डायमेंशन चेंज हो रहा है, आप बोलोगे सर दो डायमेंशन मतलब होता क्या है? जैसे अगर मैं बात बोलूं साथी की कोई फुटबॉल है और इस फुटबॉल को मैं किक मारा, मतलब लात से साथी से मारा, तो मारने के बाद ये उड़ेगा, तो एक तो इसका क्या हुआ, लंबाई चेंज हुआ, दूसरा साथ इसका हाइट ऊंचाई चेंज हुआ, तो यहाँ पे दो डायमेंशन चेंज हो रहा है। अगर मैं इस डिजिटल पेन को साथ ही ऊपर से गिराता हूं और नीचे आ जाएगा, तो यहां पे एक ही डायमेंशन चेंज हुआ, जिसे हम हाइट कहेंगे या फिर ऊंचाई कहेंगे। तो जब एक डायमेंशन चेंज हो रहा है तो एक विमीय गति, जब दो डायमेंशन चेंज होगा तो द्विविमीय गति कहते हैं। साथ ही इसी के आधार पर अगर तीनों डायमेंशन चेंज हो जाए, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई अगर तीनों चेंज हो जाता है तो उसे हम त्रिविमीय गति कहते हैं। क्या बोलेंगे? तो त्रिविमीय गति बोला जाता है, थ्री डायमेंशनल motion कहते हैं। लेकिन साथ ही आपको एग्जाम्स के पर्पज से याद रखना है, इसी के आधार पर आगे पथ के आधार पर बांटा गया है। पहला तो डायमेंशंस के आधार पर बांट दिया गया, लेकिन ये सवाल में नहीं पूछा जा रहा है। अब इसी को अप्लाई किया जाता है पथ के आधार पर भी। पथ के आधार वाला जो गति का प्रकार बांटा गया है उसमें भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि साथ ही उसमें डायमेंशन चेंज होता है, लेकिन वहां पे पथ को साथ ही सबसे ज्यादा वरीयता पथ को ही दी जाती है, साथ ही जो रास्ता होता है उसके आधार पर बांटा गया है। अब हम पढ़ेंगे जो इंपॉर्टेंट और जो साथ ही आपके एग्जाम से पूछा जाता है सवाल पथ के आधार पर। अगर साथ ही मैं बात करूं पथ के आधार पर, तो ऑन the basis of साथ ही पथ, इसके आधार पर सबसे पहले स्थानांतरीय गति आता है, जिसे हम ट्रांसलेटरी Motion कहते हैं। साथ ही ट्रांसलेटरी Motion उसे कहते हैं जिसमें कोई वस्तु समय के साथ अपना स्थान बदलता है। अगर कोई समय के साथ अपना स्थान बदल रहा हो, लेकिन साथ ही उसमें जो उपस्थित जितने भी कण हैं, सभी का कण, सभी कणों का वेग जो होता है, वेलोसिटी एक समान हो, साथ ही इक्वल हो, तो उसे क्या कहते हैं हम? उस गति को कहते हैं ट्रांसलेटरी Motion, या साथ ही बोलते हैं स्थानांतरीय गति। जैसे एग्जाम्पल में साथ ही फिगर से समझिएगा, ये आपका गाड़ी दिख रहा हो साथी, अब ये गाड़ी चल रही है, है ना, अपने साथ ही सतह पर चल रहा है कार। अभी जब कार सतह पर चल रहा है तो जरा ध्यान दीजिएगा, समय के साथ इसका स्थान बदलेगा, समय का स्थान एक स्थान से दूसरे स्थान तक चले जाएगा। लेकिन साथ ही इसमें जो ड्राइवर है या फिर कोई इसका साथी बैठा हुआ है या कोई सामान रखा गया है, क्या उसका गति बदल रहा है? तो आपका साथी आंसर आएगा सर नहीं बदल रहा है। क्यों नहीं बदल रहा है? क्योंकि साथी जो चाल गाड़ी का होगा, जो चाल कार का होगा, ठीक वही चाल उसमें उपस्थित जितने भी व्यक्ति हैं, जितने भी वस्तु हैं, उन सब का होगा। इसलिए इसे स्थानांतरीय गति कहा जाता है, क्योंकि समय के साथ इसका स्थान बदल रहा है, लेकिन इसमें उपस्थित जितने भी कण हैं, चाहे साथ ही इसमें कुछ वस्तु रखा गया है, क्या फिर ड्राइवर की बात करें या जो सहपाठी बैठा हुआ उसका बात करें, सबका गति एक समान ही होगा, इसलिए स्थानांतरीय गति कहते हैं। अगर आप किसी वस्तु को साथी ऊपर से गिरा रहे हो, जैसे सेब साथी ऊपर से गिर रहा है नीचे की ओर, ठीक है, तो इस समय में समय के साथ इसका स्थान बदलेगा, कभी यहां पे रहेगा, कभी यहां पे, कभी जमीन पर गिर जाएगा, ठीक है। तो साथ ही आप देखेंगे सेब पर अगर कोई साथी यहां पे कोई कण उपस्थित है या फिर सेब का जितना भी भाग है, सबका गति वही होगा जिस साथी जिस गति से सेब नीचे की ओर गिर रहा है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। ट्रेन की गति इसी तरीका से होता है। साथ ही अगर ट्रेन की गति है और ट्रेन के डब्बा में बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, तो ट्रेन की गति साथ ही समय के साथ इसका स्थान बदल रहा है, लेकिन इसमें जितने भी उपस्थित हैं पदार्थ, व्यक्ति, सबका वेग उतना ही होगा जितना ये ट्रेन का वेग होगा। इसलिए इसे बोलते हैं स्थानांतरीय गति। और स्थानांतरीय गति से सवाल पूछ लिया जाता है, इस बात को ध्यान रखना। साथ ही स्थानांतरीय गति तीन प्रकार को होता है। जब आप देखेंगे साथ ही गति जो समय के साथ आपका स्थान बदल रहा है, लेकिन उसमें जितने भी कण हैं सबका वेग एक समान है, तो तीन तरीका से होता है। कौन कौन तरीका है साथ ही ध्यान रखना। अब जब साथ ही 26 जनवरी या 15 अगस्त होता है, आप इस फिगर को साथ ही जरूर याद करें होंगे और सभी लोग साथ ही देशवासियों इस फिगर को देखते हैं जब 15 अगस्त और 26 जनवरी होती है, ठीक है। तो साथ ही अगर मैं बात करूं कि ये जो फिगर है जिसमें साथ ही सैनिक, हमारे देश के सैनिक परेड करते हुए आगे बढ़ते हैं, साथ ही जरा गौर फरमाइएगा, जब वो परेड करते हैं ना, तो एक तो सीधी रेखा में जा रहे होंगे, दूसरे साथी सबका एक साथ हाथ आगे जाएगा और एक ही साथ हाथ पीछे आएगा, एक साथ पांव साथी आगे बढ़ेगा, एक ही साथ पांव साथी पीछे आएगा। मतलब जो भी गति यहां पे होता है एक इक्वल साथी सबका वेलोसिटी होता है और एक सीधी रेखा में होता है। तो आप बोलेंगे स्थानांतरीय गति का जो पहला प्रकार है सरल रेखीय गति, यानी कि सरल रेखीय गति में भी साथी गति के साथ यानी कि समय के साथ इसका स्थान बदल रहा है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाएगा, लेकिन सभी का गति एक समान ही है। दूसरा सरल रेखीय गति में साथी क्या होता है, अगर एक सरल रेखा पथ पर गति कर रहा हो तो उसे सरल रेखीय गति कहते हैं। जैसे इस कार का गति, इस, इस साथी बस का गति, है ना, इसमें जितने भी, अ, वस्तु व्यक्ति उपस्थित होंगे सबका वेग उतना ही होगा जितना साथी बस का वेग है। ठीक उसी तरीका से साथी स्थानांतरीय गति का दूसरा प्रकार होता है, और दूसरा प्रकार क्या है साथी, इसे हम कहते हैं वक्रीय गति। क्या बोलेंगे? वक्रीय गति, जिसे कर्विलिनियर motion कहा जाता है। जो वक्रीय गति है इसमें क्या होता है साथी, इसमें क्या होगा, वक्रीय गति जिसे कर्विलिनियर motion कह रहे हैं, इसमें होगा क्या कि इसमें जो वस्तु गति करेगा उसका जो पथ होगा वो वक्रीय होगा। वक्रीय मतलब टेढ़ा होगा, वृत्तीय नहीं, सर्कुलर motion अलग होता है, वक्रीय मतलब टेढ़ा। जैसे सम-, यहां से ध्यान दो साथ ही, एक रास्ता है जिसपे आप जा रहे हैं, आपको सर, आपको रेक्टिलिनियर motion हो जाएगा क्योंकि सरल रेखा है। अब जाते जाते ये रास्ता ऐसे मुड़ा हुआ है, तो अगर बात करें साथी यहां पे जो गाड़ी चल रही थी उसका गति सरल रेखीय था, लेकिन जैसी मुड़ना शुरू किया तो यहां पे जो गति होगा उस गति को वक्रीय गति कहते हैं। जैसे आप इस फिगर में देख सकते हैं साथ ही, जो वक्र टेढ़े मार्ग पे जा रहे हैं उसे क्या कहेंगे, इस गति को वक्रीय गति कहेंगे। चाहे इस कार की गति बोले या ये व्यक्ति का गति बोले, ये किसमें चल रहा है, वक्रीय सतह पर चल रहा है, टेढ़ा सतह पर चल रहा है, इसलिए हम क्या कहेंगे, इसे हम वक्रीय गति कहेंगे। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। और यहां पे भी समय के साथ स्थान बदल रहा है, लेकिन सबका वेग एक समान होगा। ठीक उसी तरीका से मेरे प्यारे साथियों, अगर मैं बात करूं तीसरा होता है स्थानांतरीय गति का, उसका नाम है वृत्तीय गति, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं सर्कुलर motion. क्या साथी, सर्कुलर motion जो देख रहे हैं वृत्तीय गति। अब इसमें क्या होता है, समय के साथ साथ ही इसमें भी स्थान बदलेगा, लेकिन सबका वेग एक समान होगा। अब वृत्तीय गति में क्या होगा, जो भी गति होगा साथी एक सर्कुलर पाथ पर होगा, सर्कुलर पाथ पर होगा, यानी कि वृत्तीय गति साथी क्या होगा, हमेशा सर्कुलर पाथ पर होता है। इस गति को हम वृत्तीय गति कहते हैं, जब सर्कुलर पाथ पर हो। अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि गुरुदेव तो वक्रीय गति और वृत्तीय गति में क्या अंतर हुआ, दोनों तो आप एक ही बोल रहे हैं कि वक्रीय गति और वृत्तीय गति दोनों वक्र रेखा ही हुआ, यहां पे भी टेढ़ा है, यहां पे भी टेढ़ा है। साथ ही क्या आप अंतर इन दोनों में बता सकते हैं? अगर आपको अंतर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में अभी कमेंट कीजिए वीडियो को रोककर।
और अगर नहीं आ रहा है तो मेरी बातों को ध्यान से सुनिए। साथ ही मैं बताना चाहता हूं, बहुत लोगों का कंफ्यूजन होता है, जब सवाल आता है सवाल सही से नहीं लगा पाते हैं। साथ ही आप जब देखोगे यहां पे वक्रीय गति है, यहां पे वृत्तीय गति है, ये वाला इसका साथ ही सेंटर है। अब सेंटर से जो वृत्तीय गति में दूरी है साथ ही इसके तक सेम डिस्टेंस है, यहां पहुंचेंगे सेम डिस्टेंस, यहां same distance, same distance, same distance, यानी कि साथ ही केंद्र से जो गति कर रहा है उसका दूरी यहां पे हर समय हर पॉइंट पर एक सामान्य है, इक्वल है। लेकिन साथ ही क्या यहां पे इक्वल है? नहीं। कैसे, जरा ध्यान देना। साथ ही यहां पे इसका सेंटर यहां बनेगा, अगर कोई यहां गति कर रहा है तो डिस्टेंस कुछ और होगा, अगर साथ ही कोई यहां गति कर रहा है डिस्टेंस कुछ और होगा, अगर साथ ही यहां कर रहा है डिस्टेंस कुछ और होगा, अगर यहां कर रहा है डिस्टेंस कुछ और होगा। इसीलिए दोनों साथी एक दूसरे का अलग है, क्योंकि इसमें केंद्र से इसका जो केंद्र बनेगा यहां बनेगा तो इससे कम होगा, इससे कम डिस्टेंस, इससे ज्यादा डिस्टेंस होगा। तो यहां पे केंद्र से उसका दूरी निश्चित नहीं है, इसलिए हम वक्रीय गति कहते हैं। और यहां पे केंद्र से साथ ही सभी वस्तु जो गति कर रहे हैं वृत्तीय पथ पर, सबका दूरी एक समान होगा, इसलिए इसे वृत्तीय गति कहते हैं। यही दोनों में अंतर है। ठीक है साथी, बहुत शानदार तरीका से चीजें आपके समझ में आ रही होगी। तो बस सेशन को लाइक करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि सेशन साथी पंद्रह मिनट वाला शो कैसे लग रहा है। अभी रुकिए, जरा ठहरिए, आगे भी गति के प्रकार आपको पढ़ना है। आ जाइए साथी, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका है साथी घूर्णन गति। कि घूर्णन गति किसे कहते हैं? अब साथी ध्यान दो, घूर्णन गति क्या होता है? वैसी गति जिसमें कोई ऑब्जेक्ट, वस्तु एक अपने अक्ष के परितः घूमते हैं। अगर आप अक्ष पर साथी एक अक्ष पर रहकर चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं तो उस गति को हम घूर्णन गति कहते हैं। जैसे साथी लट्टू की गति, जो लट्टू की गति होती है, पृथ्वी का जो साथी घूर्णन गति होता है, पृथ्वी का घूर्णन गति भी क्या है साथी? घूर्णन गति ही है, है ना, आप समझ ही रहे हैं, इसीलिए इसका नाम दिया गया घूर्णन गति। साथ ही जो वाई वन के ऊपर पंखा लगा होता है, उस पंखा की गति कैसा होता है साथी? घूर्णन गति होता है। आप देखो लट्टू साथी एक अक्ष है और इसी अक्ष के अराउंड घूमते रहता है गोल गोल, इसे हम कहते हैं घूर्णन गति। आप इस फैन को देखें साथी, जो आपका सीलिंग फैन है, ऊपर ताको जरा, जो लगा हुआ साथी आपके दीवार पे, उसका भी गति क्या है? घूर्णन गति है, रोटेटरी मोशन हो रहा है, क्योंकि उसमें एक अक्ष है और इसी अक्ष के साथ ही क्या हो रहा है तो चारों तरफ एक घूम पा रहा है, इसी अक्ष के चारों तरफ घूम पा रहा है, तो साथ ही हम बोलेंगे ये आपका क्या हो गया, ये आपका घूर्णन गति हो गया। ठीक है, चलो अच्छा, अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं साथ ही, घूर्णन गति भी एक वृत्तीय गति है, घूर्णन गति भी वृत्तीय गति है, क्या ऐसा हो सकता है साथ ही यहां पे भी सर्कुलर पाथ बन रहा है और जब आप साथ ही यहां पे देखें यहां पे भी सर्कुलर पाथ बन रहा है, तो क्या आपके मन में ऐसा सवाल आ रहा है कि सर घूर्णन गति और वृत्तीय गति दोनों एक समान होगा? साथ ही सेशन बड़ा कंफ्यूजन वाला है, जरा कमेंट करके बताना क्या दोनों में अंतर है। साथियों ध्यान दीजिएगा, अगर मैं बात करता हूं वृत्तीय गति में, साथ ही जो वृत्तीय गति में उसका अक्ष है, जो वृत्तीय गति में साथी जो उसका अक्ष होता है उस वस्तु की जो गति कर रहा है उससे साथी उसका अक्ष बाहर होता है। अगर ये वृत्तीय गति है और इस पे कोई ऑब्जेक्ट गति कर रहा है, ऐसे घूम रहा है, तो इसका जो साथी अक्ष है इसको सेंटर को माना जाता है, इसका केंद्र का माना जाता है। लेकिन हम वहीं पे बात करते हैं घूर्णन गति का अक्ष, तो साथ ही उस वस्तु में ही निहित रहता है, उस वस्तु में ही समाहित रहता है, इसका अक्ष वस्तु में ही है, इसका अक्ष इसका वस्तु में ही है। बस यही दोनों अंतर है कि घूर्णन गति में उस वस्तु का अक्ष उसी के साथ होता है और वृत्तीय गति में अक्ष उस वस्तु के बाहर होता है। यही दोनों में अंतर है। इससे पहले क्या आप जानते थे? कमेंट करके बताना। ठीक है साथी, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट गति के प्रकार की। नेक्स्ट गति का प्रकार है साथी दोलन अथवा कंपन गति। दोलन अथवा कंपन गति क्या होता है साथियों, ध्यान से सुनना। दोलन मतलब साथी इसका मतलब क्या होता है, एक मध्य स्थिति के बाद वैसी गति जिसमें कोई वस्तु एक मध्य स्थिति के बाद, जो मध्य स्थिति है, एक पॉइंट है, उसी के साथ ही आगे पीछे घूमता है। एक मध्य स्थिति कहीं पे ले लिया और उसी के आगे पीछे या फिर ऊपर नीचे घूम रहा है, उसी गति को हम कहते हैं दोलन या कंपन गति कहते हैं। अब इसमें निश्चित नहीं है कि अपनी गति को एक निश्चित समय में दोहराएगा या नहीं दोहराएगा, लेकिन एक ही बिंदु के आगे पीछे घूमेगा। जैसे साथी ये मान लेते हैं झूला, ये झूला यहां से रोप के माध्यम से लगा हुआ है, लड़का यहाँ पे बैठा हुआ है और साथ ही ये लड़का उधर जा रहा है फिर इधर जा रहा है। अगर इसको जोर से धक्का देंगे तो ज्यादा उधर जाएगा, फिर इधर आ जाएगा, और जोर से धक्का देंगे और ऊपर जाएगा, फिर और नीचे आ जाएगा। अब एक निश्चित समय नहीं है कि एक निश्चित समय में कितना बार ये साथी आगे जाएगा पीछे आएगा, है ना, लेकिन मध्य स्थिति के आगे पीछे घूम रहा है, आगे पीछे घूम रहा है। ठीक उसी तरीके से बात करूं साथी, ये वाला देखो, आपने बचपन में ये वाला इस पर बैठकर साथी जरूर किया होगा। एक दोस्त आपका इधर बैठ गया, एक दोस्त आपका इधर बैठ गया। अब दोस्त फोर्स लगाएगा, ये नीचे आएगा, आप ऊपर चले जाएंगे। और फिर लगा अच्छा अच्छा मेरा दोस्त तो नीचे कर दिया, अब आप क्या करोगे, आप फोर्स लगाएंगे, आप नीचे आएंगे, आपका दोस्त ऊपर उठ जाएगा, है ना, ऐसा होता था। अब बताओ साथी, इस मध्य स्थिति यहाँ पे है, अब इसी के ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे गति कर रहा है। अब जो जितना ज्यादा बल लगाएगा उतना बस साथी ऊपर नीचे कर पाएगा, है ना। तो अब बताओ यहाँ पे एक मध्य स्थिति है और इसी मध्य स्थिति के ऊपर नीचे या आगे पीछे गति कर रहा है, तो इस गति को हम क्या कहते हैं, हम इस गति को साथी कंपन गति या फिर दोलन गति कहते हैं। लेकिन इसी गति में समय फिक्स हो जाए कि ये झूला जो है अगर इसको बल लगाए तो एक सेकंड में पांच बार इधर गया, पांच बार इधर आ गया, या एक मिनट में पांच बार उधर गया, पांच बार इधर आया, अगले एक मिनट में फिर पांच बार उधर गया, फिर पांच बार इधर आया, फिर पांच बार उधर गया, फिर पांच बार इधर आया। यानी साथी इसी में अगर दोलन गति में एक समय निश्चित हो जाए और निश्चित समय में निश्चित बार आगे पीछे घूमता है तो इसी गति को हम आवर्ती गति कहते हैं, पीरियोडिक Motion कहते हैं, जो साथी मैं आपको आगे समझाऊंगा। ये आवर्ती गति अगर निश्चित समय अंतराल में निश्चित दूरी तय कर रहा हो और बार बार वही गति को दोहरा रहा हो तो उसी गति को हम आवर्ती गति कहते हैं। यानी कि जितने भी आवर्ती गति होते हैं वो दोलन गति होते हैं। सभी दोलन गति आवर्ती गति नहीं होंगे, लेकिन जितने आवर्ती गति होते हैं साथ ही सब का सब दोलन गति हो सकता है।
इस बात को ध्यान रखना। और दोलन गति में अगर निश्चित समय में निश्चित बार बार वो गति को दोहराएगा तो हम उसे आवर्ती गति कह सकते हैं। जैसे साथी ध्यान देना, अगर ये साथी यहाँ पे लोलक लगा हुआ है, अगर एक निश्चित समय में बार बार ढूलने लगे कि 10 मिनट में 10 बार इधर गया और 10 बार इधर गया, फिर अगले 10 मिनट में 10 बार इधर, 10 बार इधर, तो हम इसे क्या कह देंगे? आवर्ती गति कहेंगे। इसे क्या बोलेंगे साथी? आवर्ती गति कह देंगे। लेकिन अगर यही 10-10 मिनट में, 10 मिनट में 10 बार गया, अगले 10 मिनट में 20 बार गया, अगले 10 मिनट में 5 बार गया, तो इसे बोलेंगे दोलन गति। तब क्या बोलेंगे? दोलन गति। जब साथी निश्चित समय अंतराल में निश्चित बार अपने गति को दोहराएगा तब उसे क्या कहेंगे? तब साथी उसे आवर्ती गति कहेंगे। जैसे सबसे सटीक एग्जाम्पल इसका क्या है साथी? सबसे सटीक एग्जाम्पल बात करें तो घड़ी का सुई की गति। जो घड़ी की सुई की गति है साथी, आप इसे समझ सकते हो कि आवर्ती गति क्या होता है। साथी जो घड़ी का सुई की गति है, आप देखिए जो मिनट वाला है 60 मिनट में एक चक्कर लगाता है, अगले 60 मिनट में फिर दोबारा अपनी गति को दोहरा लेती है, अगले 60 मिनट में फिर साथी गति को दोहराती है, अगले 60 मिनट में फिर उसी गति को बार बार दोहराते रहती है। घंटा वाला सुई को देखो साथ ही 12 घंटा में एक चक्कर, अगले 12 घंटा में फिर चक्कर, वही चक्कर को बार बार, यानी कि उसी मध्य स्थिति के, इसी मध्य स्थिति के साथ ही आगे पीछे एक निश्चित समयांतराल में निश्चित बार चक्कर लगा रहा है, इसलिए इस गति को आवर्ती गति कहा जाता है। I hope, मुझे उम्मीद है दोलन गति और आवर्ती गति में जो कंफ्यूजन था वो आपको दूर हो गया होगा। साथ ही एक और गति के बारे में पढ़ते हैं जो आपसे सवाल पूछ लिया जाता है, साथ ही उस गति का नाम है प्रक्षेप गति। क्या नाम साथी? प्रक्षेप गति। प्रक्षेप गति क्या होता है जरा ध्यान देना। जब किसी वस्तु को साथी यहां से आप फेंकते हो तो कुछ एंगल बनाते हुए कुछ दूरी पर जाकर पुनः नीचे आ जाता है, इस गति को हम प्रक्षेप गति कहते हैं। कुछ एंगल बनाते हुए जब ऊपर फेंकेंगे तो पूरा पृथ्वी पर वापस आ जाएगा, इस गति को हम प्रक्षेप गति कहते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं। अब साथी इस कंडीशन में आपसे पूछेगा कि मैक्सिमम रेंज कितना होगा, किस वेग से फेंके या किस एंगल पर फेंके कि ज्यादा से ज्यादा दूर तक जा पाए। साथ ही याद रखना थीटा बराबर 45 होता है, थीटा बराबर 45 होगा। अब एग्जाम्पल की बात करें साथी तो आप देख सकते हैं प्रक्षेप गति में गेंद ऐसे फेंके वापस नीचे आ गया, गेंद ऐसे फेंके वापस नीचे चला गया। तोप का छोड़ना कौन सा गति होता है साथ ही? तोप का छोड़ना प्रक्षेप गति होता है, है ना। इस बात को ध्यान रखना। तो आर मैक्सिमम साथ ही थीटा बराबर 45 डिग्री पर होगा, कब? जब 36 होगा तब, हॉरिजॉन्टल होगा तब। लेकिन साथ ही अगर हम वर्टिकली बात करें तो वर्टिकली आर मैक्सिमम कितना पर होगा? थीटा बराबर साथ ही 90 डिग्री पर, यानी कि ऊर्ध्वाधर कितना दूरी ज्यादा जाएगा 90 डिग्री पर, इधर कितना पर जाएगा 45 डिग्री पर। इस बात को साथ ही ध्यान रखना, इस बात को ध्यान रखना साथ ही कि अगर आप किसी गेंद को फेंक रहे हैं तो जितना जाने में ऊपर हाईएस्ट पीक पर जितना जाने में समय लगता है उतना ही साथ ही समय वहां से नीचे आने में भी लगता है। इस बात को साथ ही ध्यान रखना कि जितना हाईएस्ट पीक पर जाने में समय लगेगा उतने इसको हाईएस्ट पीक से नीचे आने में समय लगता है। मुझे साथ ही पूरा विश्वास है कि ये सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आपका राय क्या है कमेंट बॉक्स में साथ ही कमेंट कीजिएगा, क्योंकि आज के सेशन में साथ ही हाँ एक बात और साथ ही ध्यान रखना, कमेंट करके जरूर बताना। एक और जो इंपॉर्टेंट है सरल आवर्त गति, इसके बारे में थोड़ा सा टाइम पीरियड के बारे में समझ लेना। टाइम पीरियड बराबर साथी होता है two pi under root एल अपॉन में जी। अब इसे सवाल पूछा जाता है कि जो सरल आवर्त गति है साथ ही किस किस पर डिपेंड करता है। ध्यान रखना, सरल आवर्त की गति जो है साथी एक तो लंबाई पर, दूसरा गुरुत्वीय त्वरण पर डिपेंड करता है। अगर आप लंबाई को बढ़ाएंगे तो आवर्तकाल बढ़ जाएगा, लंबाई को घटाएंगे साथी तो आवर्तकाल घट जाएगा। और इससे पूछा जाता है कि अगर लोलक की लंबाई बढ़ जाएगा तो घड़ी सुस्त होगी या साथी मध्यम या धीमा हो जाएगा। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं आशा करता हूं सेशन आपको शानदार लगा होगा। साथ ही आज का सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। अगर साथ ही सेशन अच्छा लगा होगा, कुछ वैल्यूएबल कंटेंट आपको मिल रहा है, कुछ नए चीज आप सीख पा रहे हैं, तो सेशन को लाइक करके हमारा उत्साह जरूर बढ़ाइएगा। मिलते हैं साथ ही नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी जहां भी रहिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मन लगा के तैयारी करते रहिए। All the best, thank you, जय हिंद।